हेलो दोस्तो गूड मॉनिंग सब मेरे भाईयो मैं बताना चाहता हूं कि अपने छट पे आप भी हरी सबजिया लगाएं आप सहर में हो या गाओं में हैं हर जग अपने छट पे सब्जिया लगाएं और सुबह सुबह आप लोग का भी एक्सरसाइज होगा थोड़ा सा मेहनत करें आपका हेलत अच्छा रहेगा देखिए हमने लगाया है अपने छट पे यह हो गया नेनुवा इसको घेमडा भी बो पर से कद्दू भी लगाया है है कि यह कद्दू है एक शती ह sebenar को बढ़ेख सेट भी एक महिनं को बढ़ हो गया है आप खाल में हैं यॲग भी लगावन दुए हम्फ जबभ सुबह अब को शुल हैतə है क्यों कि देखिए यह अध्यूत छूस्स यह यह निनुवा है यह हरी मीर्च है वोगोल वाली हरी मीर्च है देखिए इसमें फल लगा हुआ है बहुत सा फल लगा हुआ है देखिए दोस्तों कि इतना अच्छा फल लगा हुआ है इसमें फुला रहा है यह भी वैगन है इसमें फल लग रहा है देखिए छट पे अपन रखके नीचे कुछ रख दीजिए उसका मिर्टी रख दीजिए और कर देखे यह मिर्ची है कि अलवेरा है दोस्तों इसको बोलते हैं वहतुगा और इधर है आपका लासौन देखे दोस्तों यह है लासौन अभी छोटा-छोटा इसलिए उतना साफ दिखाई नहीं दे रहा ह देखे लेकिन मैं नजदिक से दिखाने कोशीश कर रहा हूं इसके बाद यह यह लाइन में में मैंने पूरा हरी मिर्च लगाया है देखिए दुस्तों यह मक्की है लगा सकते हैं अपने छट पर अपने गाडेन बना सकते हैं मैं थोड़ा बहुत लगाया है कि हम लोग गाउं से हैं तो बाहर भी लगाते हैं छट पर थोड़ा तो दिखा रहा है दोस्तों मैंने अपना और गड़न क्या कि मैंने लगाया है इधर दोस्तों मैंने और इधर लगाया है जोड़ा वी फल दे रहा है जवरा निकल रहा है और मैं दिखा रहा हूँ मैंने अपने च्छत के नीचे जगह है तो उपर से मैंने चड़ा दिया यह हो गया आपको मैंने पिटे से लगाया है अगर यह जीबनी लगाया है यह सब कद्दू है और दिख रहा हूगा मैं जून करके दिखाता है इदर कराइला भी लगाया है यह उन्हार का गार नगा लगा दिया है मैं इधार भी घेमडा का लगा दिया है और इसके सामने में नीम की और थ्राइप दिखाना कर दोस्तों हो और इधर मैं तुलिसी इन अफ भी लगाया है जामने ने और इधर में दोस्तों एक शबवान का भी गास लगाया है मैं दिखाता हूं जूम कर गया ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगे हम ठीक है थैंक्क्यू मेरे दोस्तों